अच्छा जी, आज ये मैंने हमेशा मुझे इतनी तकलीफ, जैसे खान साहब ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उस तरह आज की दुनिया में एक ऐसी लड़की है, ऐसी बच्ची है जिसने पाकिस्तान का नाम रोशन भी किया है और कुछ लोगों को लगता है कि बदनाम भी किया। हालांकि उसने अपने मुंह पे गोली खाई दहशतगर्दों के हाथों। ये मैं नाम जिक्र कर रहा हूँ अब Malala Yousafzai का, जो कि एक हीरोइन है, हीरोइन हीरोइनी, वो मेला फिल्म थी आमिर खान की, उसमें वो हीरोइन नहीं कहता, वो कहता है हीरोइनी, मेरी हीरोइनी होगी। सो you know मैं सॉरी ऑब्वियसली मैं उस सेंस में नहीं कह रहा, मैं हीरो की सेंस में इनको कह रहा हूँ कि Malala Yousafzai वोग के कवर पे फीचर हुई लास्ट वीक। इस पे माहिरा खान ने इनको इनकी बड़ी तारीफ़ की और बेला हदीद ने की इनकी बड़ी तारीफ़, और और दुनिया में Malala Yousafzai ने, और obviously she is the youngest Nobel Prize Peace Prize winner. तो मलाला ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, पाकिस्तान में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हाईलाइट किया है। ये पता नहीं एक अजीब मुआशरा है पाकिस्तान का, ये कहता है कि हमारी बुरी बातें दुनिया के सामने ना बताओ। जो बंदा बुरी बात बताता है उसका मकसद ये होता है कि हम इसको ख़त्म करें, ये बुराई ख़त्म हो, वो पब्लिक एनिमी नंबर वन बन जाता फटाफट। ये अजीब ही लोग हैं। सो इसीलिए मलाला के साथ पूरी दुनिया में नफरत मोहब्बत की जाती है। और जो हमारे पाकिस्तान के जो लौंडे लपाड़े, ये जो पता नहीं क्या कौन सी इन्होंने क्या उनसे झंडे गाड़ दिए हुए हैं, सब कुछ इनको पता होता है और सबसे ज़्यादा चवलें ये मार रहे होते हैं। ये देखो, ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये बट जो है, इस तरह के बेतहाशा लोग, ये भी बल्कि ट्रेंड चल रहा था Twitter के ऊपर Malala Yousafzai के ऊपर। अब ये देखो ये क्या बकवास कर रहा है, ये कह रहा है कि मैं तालिबान से गुजारिश करता हूँ कि अगली दफ़ा ज़्यादा पक्का निशाना लगाना मलाला पे। ये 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 बट, ये मोनोब्राउ, <laughs> पता नहीं क्या चुल होती है इनमें, कौन सी ये कौन लोग हैं यार, ये क्या है यार ये। तो इस लड़की ने, अच्छा बड़े मज़े की इसने गप मारी हुई थी, चलो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ एक ट्वीट, मुझे नहीं था पता इसका, लेकिन वो नीचे लोगों ने कमेंट्स किए हुए थे। ये पा बट गुल्लू बट, ये देखो इनकी इनकी मलाला से दुश्मनी क्या है कि ये मलाला इसके सर पे गोली लगी और ये अमेरिका इंग्लैंड चली गई, और ये वो लड़का है वलीद खान जिसको आठ बार गोलियां लगी, ये अभी भी पाकिस्तान में। और मज़े की बात ये कि ये लड़का जो है इसका इलाज हुआ था, Malala Yousafzai ने अपने फंड से इसके इलाज के लिए पैसे भेजे थे और ये लड़का भी इंग्लैंड गया था इलाज कराने।
लेकिन चुल बस ऐसे हीरो बनना, वो व्हाट्सएप पे कोई क्लिप आ गया, वो आगे कंस्पिरेसी थ्योरियां आगे फैला देनी है। इनको तकलीफ ये होती है कि और और जेलसी कैसी है कि भाई और भी तो बच्चों को गोलियां लगी थी, मलाला को क्यों नोबेल पीस प्राइज मिल गया? ये वो बात हुई कि भाई मैं भी नेट खेलने जाता था, क्रिकेट खेलने जाता था, इमरान खान क्यों इमरान खान बन गया, ये शोएब अख्तर बन गया, मैं मैंने भी, ये क्या बात हुई? अगर आपके साथ कुछ हुआ, आपके अंदर कुछ करिश्मा था, आपके अंदर कुछ क्वालिटीज़ थी, आप उसकी वजह से आगे चले गए, दुनिया ने आपको रिस्पॉन्स दे दिया, तो ठीक है। ये ऐसी दुनिया चलती है आगे, इसी तरह होता है। इसमें तो इसमें जेलस होने वाली क्या बात है? दूसरे ग्रुप वो लोग हैं जो इसके साथ, मलाला के साथ इसलिए खार खाते हैं कि भाई ये के कहते हैं कि ये शायद इसको गोली ही नहीं लगी थी, इनमें बहुत सारे लोगों के इसका कोई स्कार वगैरह क्यों नहीं है, कोई ज़ख्म का निशान क्यों नहीं है। हालांकि उसकी एक लेज़ी आई जिसको बोलते हैं, उस मलाला को लेज़ी आई है, मुझे अब सही पता नहीं कि गोली कहाँ पे लगी थी, सर पे लगी थी, तो उसके उनको डैमेज हुआ है परमानेंट, लेकिन वो उनकी रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी बड़ी अच्छी की थी। और इसमें क्या है? तो एनी how, तो एक उन्होंने कमेंट इस इंटरव्यू में दिया जिससे बड़े लोगों को चुल हुई है, और मैं देख के हैरान हूँ कि कौन लोग इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। तो ये आ, मलाला ने एक बड़ा वही बात की, लगता है मलाला ने शायद मेरे मेरी कोई वीडियो देख ली है, क्योंकि मैं अक्सर यही कहता था ना यार ये निकाह, ये पेपर पेपर की क्या ज़रूरत है, ये कागज़ का टुकड़ा ही है ना, कबूल है कबूल है कबूल कबूल है कबूल है कबूल है नहीं कहोगे, ये कुछ फरसूदा सी आयतें नहीं पढ़ोगे तो क्या मियाँ बीवी की मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी? क्या दो प्यार करने वाले जो साथ रहते हैं वो साथ रहना छोड़ देंगे क्योंकि कबूल है कबूल है कबूल है नहीं किया? तो मैं ये अक्सर हमेशा से ये कहता आया हूँ निकाह को कि मैं अक्सर बैंड बजाता रहा हूँ, निकाह निकाह, पहले निकाह होगा फिर निकाह होगा। <laughs> तो तो मलाला ने मुझे वैसे हैरत हुई, Malala hundred percent I believe now कि maybe she is an atheist. उसने कहा यार ये क्या बकवास है कि लोगों को शादी करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि ये तो एक दस्तखत ही है, पेपर पे दस्तखत करना, ये पार्टनरशिप क्यों नहीं हो सकती? जैसा कि मैं कहता हूँ। <laughs> मुझे मुझे वाकई शक पड़ रहा है मलाला ने या तो मुझे सुन लिया, नहीं मुझे नहीं सुना मलाला ने, ये एक कॉमन सी फीलिंग है कि वाकई बंदा कोई बैठ के बंदा सोचे, अगर आप लोग अपना मज़हब से अपना दिमाग निकालेंगे तो आप कहेंगे हाँ यार ये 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 देखो पेपर पे मैंने साइन कर दिया, अच्छा अब ये अब हम डिंग डोंग कर सकते हैं। What difference does it make? इससे क्या फर्क पड़ता है? अब जो डिंग डोंग आपने करना है उस डिंग डोंग में क्या कुछ ज्यादा मजा आ जाएगा, ये कम मजा आएगा, ये बच्चे काने लूले लंगड़े पैदा हो जाएंगे, क्या क्या what difference does make? कोई या तो मुझे कोई बताया ना कि यार आपने इस पेपर पे साइन नहीं ना किया तो इसलिए आपका बच्चा जो है ना स्कूल में बार बार फेल हो रहा है क्योंकि आपने वो पेपर पे साइन नहीं किया था या आपने कबूल है कबूल है नहीं बोला था। There is no such thing. So तो मलाला ने ये बात की कि ये कागजी कार्रवाई है, इसमें कोई निकाह, ये निकाह शिका करने की क्या ज़रूरत है, it doesn't make any difference, जो कि एक लॉजिकल बात है। तो उस पर तकलीफ किसको हुई?
लेफ्ट पे जो खातून है ये हमारी सनी लियोनी है। <laughs> Nothing against Sunny Leone, absolutely nothing against Sunny Leone. Sunny Leone का मैं भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। बॉलीवुड फिल्मों में, वो दूसरी वाली फिल्में मैंने नहीं देखी, मुझे तो पता ही नहीं था वो कौन है। <laughs> अच्छा, तो तो ये हमारी सनी लियोन है मथीरा। तो ये कहती हैं, मज़े की बात देखो, ऐसे लोग जो होते हैं ना मथीरा जैसे लोग, मथीरा आपको शर्म आनी चाहिए जो आपने ऐसे ही आपने कहा चलो मैं नंबर बना लेती हूँ, क्योंकि मथीरा जैसे लोग या और भी मोस्टली जो एक्ट्रेसेस होती हैं जिनके ऊपर हर वक्त गंदे तरह के इल्ज़ाम लगते हैं, जो obviously I will never support that, I will stand with Mathira on that कि मथीरा को हंड्रेड परसेंट राइट है अपनी, उनकी बॉडी, उनकी चॉइस, उनकी लाइफ, वो जैसे ज़िंदगी गुजारना चाहती हैं, you go girl. अच्छा जी, आउट ऑफ द वे। <laughs> लेकिन जो लोग ज़्यादा बोल्ड लाइफस्टाइल गुजार रहे होते हैं उनको जब कहीं पे मौका, ओपनिंग मिलती है ना कि हम यहाँ पे अपने मॉरल नंबर बना लेंगे, नंबर नंबर बनाने हमने, वो बीच में आ जाते हैं। अब देखें सुन्नत की बात कौन कर रहा है, वो कह रहे हैं कि ये कोई पेपर साइन करने की बात नहीं है कि आप कोई प्लॉट नहीं खरीद रहे, कोई आप कोई लैंड नहीं खरीद रहे, निकाह तो सुन्नत है और मेरा जो वोट है वो सुन्नत के लिए है। मतीरा ने मलाला को चुप करा दिया, सुन्नत है। अच्छा सुन्नत तो है ही, लेकिन ग्यारह बारह ब्याह खड़काना जो है वो सुन्नत है असल में। तो आप लोग भी नहीं ग्यारह बारह ब्याह खड़काते हैं, या मतीरा आप एक ही चलें कर लें, <laughs> पता नहीं मेरे ख्याल उन्होंने मतीरा ने किया शादी, की है शादी अभी तक के नहीं। तो ये मतीरा ने आ, कहा कि चलो भाई एक मौका मिला तो मैं इसको मलाला के नाम पर थोड़े से नंबर बना लेती हूँ, और उन्होंने नंबर बना लिए। और मतीरा को भी लोग, अब मतीरा की जय जय हो रही थी, वो Twitter पे हैशटैग एक चल रहा था। लेकिन एक और डिटेल जवाब जो आया, जो ट्रिब्यून पे आया, वो ये कि ठीक है फोर्स्ड मैरिजेस जो होती हैं, अब्यूसिव मैरिजेस जो होती हैं और जो बच्चों की शादी होती है वो तो सब बुरी हैं, लेकिन निकाह करना अल्लाह मियाँ की रहमत है और बहुत खूबसूरत है। सो if you think, तो अगर आप अगर सोच रही हैं कि आपने किसी को अपना लाइफ पार्टनर बनाना है तो उससे हलाल तरीके से उसके साथ हलाला, मेरा मतलब निकाह कर लें, निकाह फिर बाद में कर लेना। <laughs> तो ये उनको मशवरा देने कि आपने पार्टनर, अब जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारी भी एक पार्टनर है एक अदद, <laughs> so, हमने तो कोई निकाह भी नहीं किया, हमने तो निकाह भी नहीं किया अभी तक। <laughs> तो it doesn't make any difference. तो ये जो हरकतें करते हैं मतीरा, आपको शर्म आनी चाहिए थी कि आपने, आपको अगर लोग बदनाम जो करते हैं आपको हम वैसे ही सपोर्ट करते हैं कि आपकी ज़िंदगी है, आपको अपनी ज़िंदगी का हक होना चाहिए, लेकिन मलाला के नाम पर आप नंबर बना रही हैं, ये ज़्यादती की आपने। संदीप कुमार कह रहे हैं well you need paper when they go to court. नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है आपको, आप अपना बिल दिखा दें, अपना बैंक अकाउंट दिखा दें, आप अपना वो फोटोज़ दिखा दें, आपके पास विटनेसेस हैं, आई विटनेसेस हैं कि हमने इतने अरसे से हम साथ रह रहे हैं।
कोई ऐसा बंदा नहीं है, यानी अगर मैंने साबित करना हो ना अदालत में, कहीं पे भी मैंने प्रूव करना हो कि ये खातून जो हैं ये हमारी लाइफ पार्टनर हैं, तो कोई तो हज़ार तरीके हैं साबित करने के। ऐसे ही भाई पुराने दकियानूसी तरीके आप लोगों के। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।